एक बात तो पक्की है अगर भारत ने चाइना को पीछे छोड़ दिया है हाईवे बनाने के मामल में और बन चुका है दुनिया का सेकेंड लाज़ेस्ट हाईवे नेटवर्क तो ज़रूर यहाँ पर कोई ना कोई इनोवेटर टेकनोलजी तो यूज की ही होगी जिसके बारे बेश शायद ही लोगों को पता होगा तो आज हम आपको इसी नई टेकनोलजी के बारे में बताने जा रहे हैं लेकिन उसके पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलेगा बात करते हैं इस नई टेकनोलजी की इसे कहा जाता है 3D AMG टेकनलोजी जी हाँ 3D AMG जिसका फुल फॉर्म है Automated Machine Guidance टेकनलोजी इसी के दम पर NHI ने अभी तक इतने इनोवेटिव हाईवे का कंस्ट्रक्शन किया है इसके शिरुवात होई थी कानपूर लखनो एक्सप्रेस वे से 63 किलोमीटर लंबा ये पूरा हाईवे प्रोजेक्ट था 4200 करोड में बना कर तयार कर दिया और 230 के बीच के दोरी घंटों से लेकर सीधा 40 मिनट में करा दी 3D AMG सिस्टम एक ऐसी टेक्नोलजी है जो कि 3D इंजीनियर्ड मॉड्यूल्स को यूज करता है ताकि जो भी एडवैंस कंस्ट्रक्शन एक्यूपमेंट्स यूज किये जा रहे है इनको गाइड किया जा सके कि आप अर्थवक इतना कीजिए पेविंग इतना कीजिए इस से जादा नहीं खोदना है इनफेक्ट इस टेक्नोलजी में तो ग्लोबल नविकेशन सैटेलाइट सिस्टम जी एनएस सिस्टम भी लगा हुआ है जिसके मदद से एकदम प्रिसाइस लोकेशन पता चल जाता है कि कितनी चोड़ाई होनी चाहिए हाईवे की और क्या डेप्थ ह होनी चाहिए यह टेक्नोलजी आगे चलकर इतनी जादा कारगर हुई कि अकेले इसके दम पर हमने 30% एफिशेंसी रिकॉर्ड की है पैसे तो बचाई लिए साथी में कंस्ट्रक्शन स्पीड भी ड्रास्टिकली इंप्रू हो गई इस टेक्नोलजी के लावा और भी तमाम ट लाई जा रही है आज के समय में जिनके चेंड रियाक्शन से हाइवे का कंस्ट्रक्शन इतना तेज हो गया कि हमने चाहिना को पीज़े चोड़ दिया केवल पिछले आठ साल में ही 1.4 लाग किलोमेटर रोड कनेक्टिविटी हमने लेकर डाली और इससे हमने अपने आप ही एक नया विश्वर रिकॉर्ड बना दिया यह बड़ी अच्जिवमेंट के लिए तो आप एक लाइक तो करी दीजेव साथ में कमेंट्स में चैहिन लेकना ना बुलिएगा